तो गाइस react js की पिछली वीडियो में हमने एक छोटी सी मूवी वेबसाइट बनाई जिसमें हमने एक डेटा को जो है रेंडर किया, बहुत ही कम कोड लिख के। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमने पिछली वीडियो में बनाया था, ठीक है। और यहाँ पे हमने बहुत ही छोटा कोड लिखा और इन सब डेटा को हमने अच्छे से रेंडर किया, अच्छे से दिखाया, ठीक है। अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है देख लो, और यार वीडियोस को स्किप मत कर लिया करो, ठीक है। इस प्लेलिस्ट को जो है सेव कर लो, एक्सेस कर लो, सेव कर लो अपने बुक मार्क्स में या अपने यूट्यूब में ही सेव कर लेना, ताकि आप सारी वीडियोस को देख पाओ, ठीक है। और सारी वीडियोस देख लिया करो क्योंकि हर किसी वीडियोस में कुछ नया इंट्रोड्यूस हो जाता है और मैं नहीं चाहता आप लोग वो मिस करें। जैसे कि पिछला जो हमने प्रोजेक्ट बनाया, प्रोजेक्ट नहीं है बेसिकली छोटा सा है जो भी है, लेकिन इसमें नई चीज़ इंट्रोड्यूस हुई जो थी हमारी मैप फंक्शन, ठीक है। मैप फंक्शन के थ्रू हमने ये सारा डेटा प्रॉप्स और components के यूज़ करके ये सारा डेटा दिखाया बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो देख जरूर लेना। और आज की वीडियो में यार हम React-Developer-tools जो कि एक एक्सटेंशन है उसकी हम बात करेंगे, ठीक है। और if else condition की बात करेंगे और ternary operator मैं इसमें इंट्रोड्यूस करूंगा आपको, ठीक है। तो बढ़िया है, तो चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में और मैं दिखाता हूँ आपको। और विजुअल स्टूडियो कोड में I guess जाने की ज़रूरत है नहीं अभी, ठीक है। मैं अभी बात कर रहा था React-Developer-tools की। तो यार जब आपकी react एप्लीकेशन होगी ना, वहाँ पे अगर आप React-Developer-tools जो कि मेरा यहाँ पे इंस्टॉल है उसको देखो आप इंस्टॉल कैसे करोगे। आप कोई से भी ब्राउज़र में, मैं भी माइक्रोसॉफ्ट एज में ही काम कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आप ढूंढ लेना, एक्सटेंशन वाला सेक्शन मिल जाएगा आपको कहीं ना कहीं, ठीक है। टूल्स में मिल जाएगा या कहीं और आपको मिल जाएगा, ढूंढ लेना, ठीक है। सारे ब्राउज़र में होता है यार ये, है ना। तो एक्सटेंशन आप ढूंढ लेना। और मैं या तो आप सिंपली अगर क्रोम यूज़ कर रहे हो आप लिख दोगे Chrome, wait a minute, Chrome extension web store, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है ये मिल जाएगा, ठीक है। अभी ये देखो मेरे को माइक्रोसॉफ्ट एज का बता रहा है, यहाँ पे क्रोम का भी आपको मिल जाएगा, क्रोम यूज़ कर रहे हो तो यहाँ से आप सी सिमिलरली इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। और एक्सटेंशन का नाम क्या है यहाँ पे मैं दिखा दूँ, React-Developer-tools अगर आप लिखोगे, इसको सर्च करना तो यहाँ पे आ गया आपको, ठीक है। ये टॉप में आ गया यहाँ पे, और मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है इसलिए मेरे को रिमूव का आ रहा है। अगर आपने नहीं किया आपको यहाँ पे इंस्टॉल का आएगा या गेट का आएगा, क्लिक करना और आपकी ये इंस्टॉल हो जाएगी, ठीक है। अब इतना करने के बाद कर लेना इसको, ठीक है। तो अभी जैसे मैं यहाँ पे आऊँ, अब जब करोगे, अगर आपने कोई react एप्लीकेशन लोड नहीं किया, ठीक है, जैसे कि ये माइक्रोसॉफ्ट जो एप्लीकेशन है अभी, जो वेब एप्लीकेशन है यानी कि वेबसाइट है, ये react का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखो मेरे को थोड़ा ब्लैक एंड वाइट सा लग रहा है, ठीक है, ये कलर। लेकिन जो वेबसाइट यूज़ कर रही है, जैसे कि हमने यहाँ पे ये, हम तो react का यूज़ कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे मैं एक्सटेंशन में जाऊँ तो यहाँ पे देखना इसमें जो है कलर, जो ब्राइट कलर्स आ गए हैं अभी, है ना। तो इसका मतलब ये देखो लिखा भी आ रहा है has access to this site, मतलब मैं क्लिक करूँ इसमें this page is using development build of React. और ये खाली इस वेबसाइट के लिए नहीं है, कोई सी भी अगर खोल लो, जो कि मैंने एग्जांपल में दिखाई थी। फ्लिपकार्ट खोलते हैं यार वापस से, ठीक है। और यहाँ पे आप एक्सटेंशन में देखना React-Developer-tools जो है access has access to this site, ठीक है, मतलब ये भी यूज़ कर रहे हैं react react-Developer-tools का। ओके, बहुत बढ़िया यार, तो इतना आप समझ गए। अब मैं दिखाता हूँ यार उसमें हम क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सिंपली राइट क्लिक करना, इंस्पेक्ट में क्लिक करना, ठीक है, इंस्पेक्ट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ये साइड में जो दिख रहा है ना, यहाँ पे आप कहीं पे भी खोल सकते हो यार इसे, यहाँ ऐसे में भी खोल सकते हो या ऊपर से जैसे मैंने खोला था वो भी कर सकते हो आप। और कंसो यहाँ पे मुझे कुछ एरर आ रहा है यार, क्या दिखा रहा है ये, each child in list should have a unique key prop. अच्छा, तो यार हमने ये मैप फंक्शन का यूज़ किया है ना, तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर्टीज़ और देनी पड़ेंगी जो कि है की, जो कि पिछले वीडियो में हम देना भूल गए थे। चलो कोई नहीं, अभी दे देते हैं। तो यहाँ पे मैं मूवी डॉट जे एस में जाऊँ, नहीं यार मैप कहाँ पे कर रहे थे हम, ऐप डॉट जे एस में ही कर रहे थे, हाँ। तो यहाँ पे देखना, पिछली वीडियो देख लो यार, यहाँ पे हमने बस इतना सा कोड लिखा, एक मूवी का कंपोनेंट बनाया, मतलब हमने खाली एक कार्ड डिज़ाइन किया और इतना सा कोड लिखा और ये सारा पेज हमारा बन गया, सारे कार्ड हमारे शो हो रहे हैं, ठीक है। मैप फंक्शन यही है बेसिकली, जितना हमारे एरे में डेटा है उन सबको एक एक करके वो मैप कर दे रहा है। अब देखो ये कह रहा है कि की प्रॉपर्टी होनी, की प्रॉपर्टी होनी चाहिए जो भी आप लिस्ट होगी चाइल्ड की आपकी, ठीक है। बेसिकली जब आप मैप फंक्शन का यूज़ करते हो तो वहाँ आपको की प्रॉपर्टी देनी ही देनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यार देखो उसको पता तो होना चाहिए ना एटलीस्ट कि कौन सा चाइल्ड है, क्योंकि इसमें बहुत सारे रेंडर हो गए हमारे, ठीक है, बहुत सारे चाइल्ड रेंडर हो गए हमारे जो कि एक ही कंपोनेंट से आ रहे हैं, जो कि हमारा मूवी, ठीक है। तो यहाँ पे react को एटलीस्ट पता तो होना चाहिए यार, उनकी एक यूनिक प्रॉपर्टी तो होनी चाहिए जिससे वो आइडेंटिफाई कर पाए, उनको क्लासीफाई कर पाए, ठीक है। और बेसिकली जब कोई डेटा चेंज हो तो पूरा सबको री रेंडर ना होना पड़े, इसके लिए आप दे देना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। की प्रॉपर्टी हम दे देंगे और यूनिक होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है कि यूनिक होनी चाहिए वो की प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे एरे में यार यूनिक क्या होता है, अभी हमने कोई आईडी वगैरह तो यहाँ पे दी नहीं है, ठीक है। आप वैसे देखते हो, आप मोबाइल आईडी वगैरह कोई भी खोलोगे आईडीज़ वगैरह रहती हैं, है ना। बट अभी के लिए हमारे पास जो यूनिक है वो है एरे का इंडेक्स। तो यहाँ पे जब आप मैप फंक्शन यूज़ करोगे ना, यहाँ पे दो चीज़ आपको मिलेगी, एक तो एलिमेंट, यानी कि हम जो डेटा दिखा रहे हैं एरे के अंदर, ये एलिमेंट यहाँ से इसने पकड़ लिया, और दूसरी चीज़ होगी उसका इंडेक्स। यार इंडेक्स अगर आपको एरे नहीं पता है, मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, कंसोल में आ जाओ, अभी के लिए मैं इसे हटा रहा हूँ, तो इसको मैं जूम करूँ, हाँ। तो यहाँ पे मैं एक एरे बनाता हूँ यार, मैं कॉन्स्ट एरे यहाँ पे बना रहा हूँ, इनमें नम, नंबर दे रहा हूँ, ठीक है।
ठीक है, इनमें मैंने नंबर दिया, ये मेरा एरे बन गया। अब मैं ए आर आर, अब इंडेक्स क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। इंडेक्स जीरो से शुरू होता है, तो जो पहला एलिमेंट है हमारे एरे में, अगर मैं यहाँ पे जीरो दूँ तो मुझे वन मिल जाएगा, ठीक है। तो इंडेक्स जीरो से शुरू हो रहा है, अगर मैं ए आर आर वन दूँ तो आपको पता है जो इंडेक्स है हमारा वो जीरो से शुरू हो रहा है, तो वन में दूंगा तो हमको क्या मिलेगा, हमको टू मिलेगा ऑब्वियसली। तो यही चीज़ है। तो इसका मतलब जितने एलिमेंट होंगे सबके लिए यूनिक इंडेक्स होगा ऑब्वियसली, है ना। तो यहाँ पे आप इंडेक्स ऐसे गेट कर सकते हो, ठीक है। और ठीक है, तो इसको मैंने ब्लैंक किया। अब यहाँ पे एरे जो हमने बनाया था यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब जो मैप फंक्शन की मैं बात कर रहा था, यहाँ पे देखो, अगर मैं लिखूँ यहाँ पे A R R dot map, ठीक है, मैंने क्लियर कर दिया, आप, आप समझ गए हो जो हमने एरे बनाया था वो एरे है अभी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं मैप का कॉल करूँ, यहाँ पे पहली चीज़ हमारी क्या मिलेगी, हमें एलिमेंट मिलेगा जो कि एरे में है, और दूसरी चीज़ उसका इंडेक्स जो कि मैंने अभी आपको बताया। तो आई मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, ई आई मैंने लिखा, पूरा लिख सकते हो अगर आप लिखना चाहो। अगर मैं यहाँ पे ई रेंडर करूँ तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, एक मिनट यार, ये मेरे को सजेशन दे रहा है यार ऑटो, ठीक है। यहाँ पे इसने मेरे को सारे एलिमेंट दे दिए एक एक करके, जो कि यहाँ पे मेरे को डायरेक्टली मिल जा रहा था, ठीक है, लेकिन मैप फंक्शन ही करता है। और ये डायरेक्टली आप जो है ना जावास्क्रिप्ट में ऐसे गेट नहीं कर पाओगे, ये कंसोल में दिखा रहा है वो अलग बात है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा देखो, अगर मैं यहाँ पे A R R dot map में जो ऊपर लिखा था मैंने, इसको मैं सिंपली अब की जो मेरी ये एरो की है ऐप वाली, उसको मैं प्रेस करूँगा तो मेरा ये लिखा आ जाएगा। अब मैं ई की जगह अगर आई डालूँ यहाँ पे तो मेरा इंडेक्स ये शो कर दे रहा है। तो पहले वाले एलिमेंट के लिए जीरो इंडेक्स है, मतलब आप समझ गए हो यूनिक इंडेक्स है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं की में आ, की मैं इसको प्रॉप दूंगा और इसमें मैं क्या दूंगा, जो मेरा इंडेक्स यहाँ से आ रहा है, ठीक है, आप समझ गए इतना। मैं सेव करता हूँ, चलता हूँ ब्राउज़र में। अब इसको रिलोड करेंगे यार इसको, ठीक है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर दूँगा और इसको मैं राइट साइड रहने देता हूँ यार, ये ज़्यादा बेटर लगता है मेरे को, है ना। तो अभी रिफ्रेश करेंगे इसको, तो अभी देखो मेरा कोई एरर नहीं आ रहा है, यानी कि हमने की प्रॉपर्टीज़ दे दी है और वो काम कर रही है, ठीक है, बढ़िया। अब चलते हैं यार, हम React-Developer-tools की बात कर रहे थे, हम तो कहीं और ही आ गए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आ, मैं लेकर चलो आपको, यहाँ पे आपको components भी एक दिख जाएगा जो कि हमारा React Developer Tool से आ रहा है, जो अभी हमने एक्सटेंशन इंस्टॉल किया। तो यहाँ पे आप components में क्लिक करना, तो जो आपकी जो आपकी वेबसाइट होगी अगर वो react यूज़ कर रही है तो यहाँ पे उसके सारे components वगैरह आपको दिख जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे सारे हमको दिख रहे हैं, ठीक है, बढ़िया। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले ऐप है हमारा, ऐप क्या है हमारा, ये वाला यार, ये ये जो हमारा कंपोनेंट है ऐप डॉट जे एस, ठीक है, ये हमारा मेन कंपोनेंट। इसके अंडर आ रहा है मेरा हेडर, हेडर मैंने देखो यहाँ पे इंपोर्ट कराया और अलग से ये कंपोनेंट बनाया। तो यहाँ पे सारी दिख रही है। अगर मैं हेडर में जाऊँ तो यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ इसमें है नहीं, प्रॉप्स यहाँ पे दिखा रहा है जो प्रॉप्स हमने पास किए थे, ठीक है। अगर मैं मूवी में जाऊँ जो कि हमारा पहला पहला कंपोनेंट है मूवी का रेंडर हो रहा, तो यहाँ पे देखो उसका डेटा इसने दिखा दिया है कि यार इसमें ये ये प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं और ये हम शो कर रहे हैं, ठीक है। तो बढ़िया प्रॉपर्टीज़ ये सारी दिखाएगा, आप यहाँ पे शो करो या ना करो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कुछ डेटा चेंज करता हूँ, देखो 1998 है पहला वाला, अगर मैं यहाँ पे 1990 करता हूँ, एंटर प्रेस करूँगा, अपडेट मेरा हो गया है, ठीक है। इतना आप समझ के यहाँ पे ये चीज़ बहुत बढ़िया है, ठीक है। आप जितने आपके कंपोनेंट यहाँ पे रेंडर हो रहे हैं, जितनी बार ये मूवी एक ही कंपोनेंट है लेकिन जितनी बार रेंडर हो रहे हैं, देखो यहाँ पे की प्रॉपर्टीज़ भी मिल गई है, थोड़ा आइडेंटिफाई हो रहा है, ठीक है। अब मैं जहाँ पे होवर करूँगा वो मेरे को कंपोनेंट शो करते रहा है। देखो अगर मैं इस वाले कार्ड में हूँ तो ये मेरे को शो कर रहा है, या तो अगर आपको डॉम से देखना है, अगर मैं इस वाले इंस्पेक्ट में क्लिक करूँगा, मैं यहाँ पे आऊँगा, जो भी मैं कंपोनेंट सेलेक्ट करूँगा वो मेरे को यहाँ पे दिखा देगा, उसकी प्रॉपर्टीज़ भी दिखा रहा है। मैं हेडर में जाऊँगा, हेडर मेरे को शो कर रहा है, इसमें कोई प्रॉपर्टीज़ नहीं है। और जो भी आप खोलोगे यार, स्टार वॉर्स देखो यहाँ पे मेरे को दिखा दे रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अभी इतना ही नहीं था, इसमें और भी आएंगे जब हम हुक्स की बात करेंगे, स्टेट्स हम इसमें देखेंगे, ठीक है, स्टेट्स वगैरह हम देखेंगे और चीज़ें देखेंगे, बहुत मज़ा आएगा। तो इसको आप बेसिकली इंस्टॉल कर दो, मैं ये कह रहा हूँ, और बहुत काम की चीज़ है, ठीक है। तो React Developer-tools आप समझ गए हो इतना तो, है ना, इतना आप समझ के। बाकी आपको जिसके अंदर जितने कंपोनेंट होंगे यहाँ पे दिखा देगा। ऐप के अंदर हमारे हेडर भी है, मूवी भी है, मूवी के अंदर मान लो और कंपोनेंट होते तो यहाँ पे आपको वो सारे शो कर देता। अच्छा, तो यहाँ पे आते हैं यार, तो फ्लिपकार्ट भी तो यूज़ कर रहे हैं ना react का, तो इनका देखते हैं यार, हमारे उसमें तो डेटा है नहीं ज़्यादा। मैं खोलूँगा components, ठीक है, यहाँ पे देखो इनका सारा जितने components हैं यहाँ पे शो करते रहा, ठीक है। अच्छा, इनका राउटर वगैरह भी है, ठीक है, राउटर करेंगे हम, राउटिंग की बात भी करेंगे, टेंशन मत लो यार उस चीज़ की, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं एक components को हिसाब से सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसने लिंक बनाया, उसके अंदर हमारी इमेज है, और देखो लेज़ी लोडिंग वगैरह काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ है। तो बड़ी एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा डेटा हो जाता है। तो यहाँ पे उस, उन्होंने हर चीज़ के लिए देखो छोटे-छोटे components में डिवाइड किया है, इमेज के लिए अलग है, ठीक है, इसके लिए अलग है। अगर मैं यहाँ पे ये वाला देखूँ, एक मिनट, ये वाला मैं देखूँ तो हाँ, तो यहाँ पे देखो सारा मिल रहा है, टाइटल मिल जा रहा है और उसका टू यानी कि उसके लिंक मिल जा रहा है, ठीक है, ये सब है, ये हम देखेंगे बेसिकली क्या ना इंट्रोड्यूस हो गए होगा आप React Developer-tools से, अब उसको हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इतना हमने देख लिया। अब बात करते हैं if else condition की और ternary operator की, ठीक है। तो if else condition आपको पता है, इफ़ लिखोगे अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये चीज़ कर दो, अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है तो एल्स ये कर दो, ठीक है। और ternary operator आपको नहीं पता है तो मैं बताता हूँ आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। If else जैसा ही है, थोड़ा शॉर्ट है और आसान है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, मैं ऐप डॉट जे एस में आया, ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ आपको पता नहीं थी और यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, जैसा आपने जो फंक्शन डिफाइन किया है उसके अंदर हम रिटर्न तो कर रहे हैं, वो डेटा आपका शो हो जा रहा है आपकी डॉम में, लेकिन अगर उसके ऊपर आप कोई फंक्शन वगैरह कुछ भी डिफाइन करना चाहो आप कर सकते हो, ठीक है। और ये हम करेंगे ही आने वाली वीडियोस में, बहुत बार करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं कोई फंक्शन डिफाइन करूँ, मान लो मैं फंक्शन ऐड का करता हूँ या कुछ भी आप डिफाइन करोगे, ये आपका काम कर जाएगा, परफेक्टली काम करेगा, ठीक है। तो इसकी टेंशन मत लेना कि यहाँ पे हम खाली रिटर्न करने वाले चीज़ें, यहाँ पे हम फंक्शन वगैरह भी डिफाइन करेंगे, अपनी फंक्शनैलिटीज़ रखेंगे इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे if else की हम बात करें, if else आपको पता होगा। तो आप यार अगर मैं यहाँ पे if else condition लगाऊँ तो एक काम करते हैं, कंडीशन डॉम से नहीं लेते हैं, मैं यहीं पे कंडीशन अपनी डिफाइन कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लेट लॉगिन को मैं अभी ट्रू कर देता हूँ, ठीक है। आप सिंपली कर लो, मैं एक वेरिएबल बनाया मैंने, मैं कह रहा हूँ लॉगिन है ट्रू है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंडीशन इसकी पास करूँगा, अब मैं कहूँगा अगर लॉगिन है तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू रिटर्न करेगा क्योंकि हमने ट्रू असाइन किया, या तो अगर कोई नंबर वगैरह आपको तो इक्वल टू इक्वल टू करके इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर ये ट्रू है तो मैं क्या चाहता हूँ यार, ये रिटर्न करे हमारा एक कंपोनेंट जो कि है, जो कि यहाँ पे हमने पूरा डिफाइन किया ना। तो एक काम करते हैं, ये तो हमारा आएगा ही आएगा, तो मैं चाहता हूँ यार इसको मैं, अगर ये फॉल्स है, ठीक है, अगर ये फॉल्स है तो यहाँ पे हमारा रिटर्न करे एक एच वन जो कि कहेगा जा मैं तुझे नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। मैं सेव करूँगा इसको, इधर आओ, रिलोड करो, अभी सारा परफेक्टली काम कर रहा है क्योंकि यार ये फॉल्स नहीं है इसलिए वो काम कर रहा है। अगर मैं इसको फॉल्स कर दूँ यहाँ पे, सेव करते हैं, वापस चलो, ये कह रहा है जा मैं तुझे नहीं दिखाऊंगा। <laughs> तो ठीक है यार, तो वाह यार, तो इतना हमने कर लिया। तो आप समझ गए, आप यहाँ से कंडीशनली भी आप यहाँ से रिटर्न कर सकते हो, यहाँ पे आप कंपोनेंट भी दे सकते हो। जैसे कंपोनेंट हमने इंपोर्ट करा है, अभी मैं नया कंपोनेंट बना नहीं रहा हूँ, हमने बनाया है जैसे कि हेडर हमने बनाया है, ठीक है। यहाँ पे आप ऐसा भी रिटर्न कर सकते हो और बढ़िया है यार, इतना आप समझ गए। तो यहाँ पे मैं रख रहा हूँ कि जा हम तुझे नहीं दिखाएंगे, ठीक है। अच्छा, एल्स इफ भी रख सकते हो, जो कि होता होता है यार, जो कि होता है वो, और एल्स भी रख सकते हो, ठीक है। If else condition आपको आती होगी, वो मैं आपको नहीं बताऊँगा, इतने माहिर हो गए आप जावास्क्रिप्ट या कोई सी भी लैंग्वेज में, जावास्क्रिप्ट नहीं कह रहा हूँ मैं खाली, ठीक है। अब बात करते हैं ternary operator की। तो ternary operator हमारा if else जैसा ही है, ठीक है। तो अभी के लिए अगर मैं if else हटा दूँ तो यहाँ पे देखो हमारी JSX है, तो JSX के अंदर आप डायरेक्टली if else use नहीं कर सकते हो, और कैसे कर सकते हो ये मैं बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे हम मैप कर रहे हैं, तो एक काम करते हैं, हेडर से पहले जो है हेडर से पहले मैं जावास्क्रिप्ट लिखूंगा। तो JSX के अंदर है हम, तो करली ब्रेसेस के अंदर हम अपनी जावास्क्रिप्ट लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं डायरेक्टली if else का यूज़ करना चाहूँ, अगर मैं कहूँ login is equal to is equal to false या कुछ भी, ठीक है, रिटर्न करना चाहूँ, तो यहाँ पे यार ये मेरे को पहले एरर दे दे रहा है। क्या कह रहा है ये, एक्सप्रेशन एक्सपेक्टेड, ठीक है। मतलब आप डायरेक्टली ऐसा नहीं लिख सकते हो। अब कैसे लिख सकते हो वो मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा, उसकी टेंशन मतलब अभी, ठीक है। तो यहाँ पे ternary operator, operator की बात करते हैं, तो बहुत आसान ऑपरेटर है और बहुत आसान से उसका सिंटैक्स है। तो मैं इसको थोड़ा अलग से दिखाता हूँ ताकि आप बाकी उससे कंफ्यूज ना हो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ternary operator हम कैसे यूज़ करेंगे। सबसे पहले आपको एक्सप्रेशन लिखना है, जैसे कि इफ़ के अंदर आप लिखते हो ना कंडीशन, तो यहाँ पे कंडीशन आपको लिखनी है। तो मैं यहाँ पे कहूँगा, तो इफ़ आपको लिखने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, अब मैं सीधा कंडीशन दूंगा। मैं कहूँगा लॉगिन, अगर लॉगिन फॉल्स होता है हमारा, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन मार्क देना है। तो अगर लॉगिन फॉल्स होता है तो आप क्या रिटर्न करना चाहोगे, तो मैं यहाँ पे एच वन रिटर्न करना चाहूँगा। एक मिनट, हाँ, मैं यहाँ पे एच वन रिटर्न करना चाहूँगा जो कहेगा मैं तुझे अभी भी नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। ये आप समझ गए। अब मैं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे इसको टॉगल करूँ, हाँ अभी देखो, अगर लॉगिन फॉल्स होता है तो ये एच वन में रिटर्न कर देगा मैं तुझे अभी भी नहीं दिखाऊंगा। बट अगर फॉल्स नहीं होता है यानी कि ट्रू है, अगर फॉल्स नहीं है उसके अलावा कुछ भी है तो मैं यहाँ पे क्या दिखाऊंगा, आ, मैं सिंपली कुछ भी नहीं दिखाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। मैं ब्लैंक छोड़ सकता हूँ इसको, या मैं या मैं एक डिव दे दूंगा, खाली डिव, ठीक है, कुछ भी आप दे दो। आ, तो यहाँ पे देखो मेरा एक्सप्रेशन बन गया। यहाँ पे ये कह रहा है कि यहाँ पे एक काम करते हैं यार, ये तो मेरा दिखेगा है ना, ये तो मेरा दिखेगा क्योंकि मैं इसके अंदर कंडीशन लगा रहा हूँ, मैं पूरी उसमें नहीं लगा रहा हूँ। मैं सेव करता हूँ इसको, मैं चलता हूँ ब्राउज़र में, यहाँ पे देखना, यहाँ पे क्या कह रहा है, अच्छा मैंने फॉल्स के स्पेलिंग गलत दे दिया, F A L S C, ठीक है। अभी सेव करते हैं, चलते हैं, यहाँ पे देखो तो भैया कहाँ गया, तो फॉल्स तो हमने दिया है ना, तो मेरे ख्याल से इसकी स्टाइलिंग मेरे को देनी पड़ेगी, ये वाइट कलर का होगा, ठीक है। तो स्टाइल हमने कहा था इनलाइन स्टाइल कैसे करोगे आप, यहाँ पे मैं कलर दूंगा, कलर इसको मैं ब्लैक देता हूँ, तब देखो चलो ब्राउज़र में, हाँ अभी दिख रहा है, देखो मैं तुझे नहीं दिखाऊंगा। बट ये मेरा किसके लिए कंडीशन लग रही है, ये मेरे यार एक जो है जो हमारा रेंडर हो रहा है उसके साथ हमने JSX में यहाँ पे कंडीशन लगाई है। अब इसके अलावा मैं दिखा सकता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे लॉगिन फॉल्स है, ठीक है, अगर लॉगिन ट्रू है फॉल्स नहीं है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा देख ले भाई, और अल्ट जेड में अगर प्रेस करूँ तो यहाँ पे ये मेरा टॉगल हो जाएगा। सिंटेक्स आप ध्यान रखना, पहले JSX के अंदर लिखने के लिए आपको कर्ली ब्रेसेस देने, उसके बाद आपको पहली कंडीशन लिखनी है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क देके अगर एक कंडीशन ट्रू होती है तो उसके बाद जो भी आप रेंडर करना चाहो। यहाँ पे मैंने एच वन रेंडर किया, आप कंपोनेंट रेंडर कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो यार, बिल्कुल रेंडर कर सकते हो। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे हम हेडर दिखा रहे हैं ना, तो यहाँ पे हेडर कॉपी करके मैं दिखाता हूँ आपको। तो एच वन की जगह अगर मैं यहाँ पे हेडर प्रेस करूँ, ठीक है, अगर मेरा ये फॉल्स है लॉगिन तो मेरा हेडर दिखा, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए था, पर कंडीशन समझो आप, ठीक है। अगर फॉल्स है तो हेडर दिखा, नहीं तो ये कह ले कि देख ले भाई, जबकि यहाँ पे कुछ और आना चाहिए था, लेकिन मैं हेडर दिखा रहा हूँ, आप समझ गए हो, ठीक है। क्वेश्चन मार्क और देन सेमी कॉलन, अगर ट्रू होता है ये वाली कंडीशन तो ये दिखा, अगर फॉल्स होती है ये वाली कंडीशन तो सेमी कॉलन के बाद वाला दिखा, ठीक है। ये if else का शॉर्ट वे है, बट इसमें ये दिक्कत है कि यार एलिफ वगैरह आप नहीं डाल सकते हो, इसमें खाली इफ़ और एल्स कंडीशन है, और आपको पता है उसमें एल्स इफ़ भी होता है, आप मल्टीपल कंडीशंस लगा सकते हो, ठीक है। सेव करेंगे, चलेंगे ब्राउज़र में, यहाँ पे अभी मेरे को दो बार ये क्यों दिखा रहा है, अच्छा दो बार हमने ये किया है, ठीक है। इसको मैं कमेंट कर दूंगा, चलो अब मेरे को एक बार दिखा रहा है, बट अगर मेरा लॉगिन जो है यहाँ पर ट्रू होता तो ये मेरे को दिखाता कि देख ले भाई। अरे मेरे भाई अब वापस से इसको स्टाइलिंग देनी पड़ेगी। <laughs> तो एक काम करते हैं यार, इसको मैं दे ही देता हूँ यार, ठीक है, इसको स्टाइलिंग दे देते हैं। यहाँ पे मैं कहूँगा ब्लैक, सेव करेंगे, चलेंगे, यहाँ पे कह रहा है देख ले भाई, तो ये डिव के अंदर है इसलिए स्मॉल टेक्स्ट आ रहा है, तो आप समझ गए यार इतना मैं यही आपको दिखाना चाहता था। बाकी ternary operator आप समझ गए, इसका हम काफ़ी टाइम यूज़ करेंगे, अगर आपको याद नहीं हो, याद तो करना भी नहीं है, इसको काफ़ी टाइम हम यूज़ करेंगे, इतना हमने कर लिया है। चलो ब्राउज़र में सारा कुछ बढ़िया काम कर रहा है, if else आप समझ गए हो। ये आपको नया पता लग गया कि यहाँ पे आप ना अपनी जावास्क्रिप्ट और भी चीज़ें कर सकते हो, जैसे कि फंक्शन हमने बनाया है, रिटर्न से पहले आप और भी मल्टीपल चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पे फंक्शन आप डिक्लेयर कर सकते हो, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना सकते हो, यहाँ पे जितना जावास्क्रिप्ट आपको आती है, यहाँ पे इल्सेफ जो भी लगाना है, फॉर लूप लगाना है, कुछ भी लगाना है लगा लो, ठीक है, काम करेगा आपका। ओके, तो इतना हमने कर लिया। अब मैं कह रहा था यार JSX के अंदर आप डायरेक्टली जो है if else का यूज़ नहीं कर सकते हो, तो कैसे कर सकते हो वो भी हम देखते हैं, ठीक है। तो आ, कैसे आप करोगे, सबसे पहले जावास्क्रिप्ट यूज़ करने के लिए आपको जो है कर्ली ब्रेसेस तो देने देने, उसके अंदर ही आप जावास्क्रिप्ट लिखोगे JSX के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे कैसे यूज़ करोगे वो मैं सिंटैक्स आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आपको एक सिंटैक्स लिखना है जो कि है, पहले तो आपने जावास्क्रिप्ट लिखनी है, इसलिए आप यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस दे दोगे, इसके अंदर हम जावास्क्रिप्ट लिखेंगे JSX में। और यहाँ पे पहले क्या करना है आपको, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, और दोबारा से ये चीज़ कर देनी है। उसके बाद आपको एक एरो फंक्शन देना है, बेसिकली कॉल बैक फंक्शन, और ये सिंटेक्स है यार, आपको करना पड़ेगा, ठीक है, अगर डायरेक्टली if else use करना है। और यहाँ पे एट दी एंड जब आपने इतना कर लिया है, इसको इसके अंदर डाल दिया, उसके बाद लास्ट में आपको क्या कर देना है, यहाँ पे फिर से एक ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज का यहाँ पे सिंटेक्स दे देना है, ठीक है। और मोस्टली लोग यूज़ नहीं करते हैं if else JSX के अंदर, लेकिन अगर आपको करनी है फिर भी ज़रूरत पड़ गई कहीं पे, तो मैं यही बता रहा हूँ आप ऐसे कर सकते हो। अब इसके अंदर मैं डायरेक्टली if else भी लिख सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं इफ़ कंडीशन दूँ, अगर मेरा लॉगिन जो है, तो लॉगिन मैंने हटा दिया है क्या यहाँ से, तो यहाँ पे मैं डिफाइन करता हूँ यार वापस से, let login is equal to क्या करता हूँ, ट्रू देता हूँ अभी के लिए। मैं कहूँगा यहाँ पे, तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर मैं लॉगिन ही रहने दूँ ना तो ये मेरे को ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक है, क्योंकि ये ट्रू ही असाइन है यार यहाँ पे कंडीशन में, ठीक है। तो ठीक है, इक्वल टू इक्वल टू नहीं देता हूँ क्योंकि आपको ये चीज़ भी समझ आनी चाहिए। मैं यहाँ पे क्या रिटर्न करना चाहूँगा, मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा एच वन, ठीक है। ट्रू है तो देख ले भाई वापस से, ठीक है, देख ले भाई, है ना। और अगर ट्रू नहीं है तो मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा, मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा, इसको कॉपी करता हूँ और पहले स्टाइल भी देता हूँ यार, यहाँ पे बार बार स्टाइलिंग देनी पड़ रही है, जल्दी से करेंगे, ब्लैक, ठीक है। इसको मैं कॉपी करके यहाँ लेके आऊँगा, मैं कहूँगा देख मत लियो, ठीक है, मैं कहूँगा देख मत लियो गलती से, ठीक है। सेव करते हैं, चलते हैं ब्राउज़र में, यहाँ पे देखो काम कर रहा है, देख ले भाई, क्योंकि हमारा ट्रू है। लेकिन अगर मैं इसको फॉल्स करता हूँ, सेव करेंगे, चलेंगे, देख मत लियो गलती से। अब मैंने यहाँ पे ternary operator का आप यूज़ कर सकते हो, वो काफ़ी आसान भी हो जाता है। लेकिन अगर यहाँ पे मल्टीपल कंडीशन हो, आपने if else तो लगा दिया, लेकिन अगर यहाँ पे मल्टीपल कंडीशन हो, अगर आप एल्स इफ़ का भी यूज़ करना चाहो तो आप यहाँ पे वो कंडीशन भी रख सकते हो, इसमें आपको आसानी होगी, ठीक है। कंडीशन अगर लॉगिन, ठीक है, मान लो ट्रू फॉल्स नहीं है, कुछ ऐसी स्ट्रिंग वैल्यू है, is equal to is equal to आपने कुछ दे दिया, मान लो क्या है नेम जो भी है यार यहाँ पे, ठीक है। मैं कहने का मतलब ये है आप एल्स इफ़ का भी यूज़ कर सकते हो, इसीलिए मैंने आपको बताया कि इसके अंडर आप कैसे एल्स इफ़ का या if else conditions का आप यूज़ करोगे JSX के अंदर। और ternary operator तो काफ़ी आसान था, वो आप समझ गए हो, ठीक है, उनका हम यूज़ करेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, इतना आप समझ गए। तो मेरे को यही बतानी थी यार आज की वीडियो में। आज की वीडियो में मैं सोचता हूँ कुछ रह तो नहीं गया। अच्छा तो यार कुछ पुरानी बातें भी कर लेते हैं। एक चीज़ मैंने आपको नहीं बताई थी और वो ढंग से नहीं बताई थी, मतलब बताई तो थी मैंने, ढंग से नहीं बता दी आपको। अगर मैं मूवी डॉट जे एस में जाऊँ, यहाँ पे हम प्रॉप्स कॉल कर रहे हैं, तो मैंने आपको क्या कहा था कि आप यहाँ पे सिंपली ऐसा कर्ली ब्रेसेस के अंदर जो भी प्रॉप का नाम होगा, यहाँ पे क्या आ रहा है, I am जी आ रहा है और टाइटल आ रहा है और ईयर आ रहा है, ठीक है। आप डायरेक्टली ये दे सकते हो। तो मैंने ऐसा क्यों कहा, तो यार इसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट डीस्ट्रक्चरिंग। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, यहाँ पे हो क्या रहा है, ऐप डॉट जे एस से आप जो प्रॉप्स पास कर रहे हो ना, वो एज अ ऑब्जेक्ट जा रहे हैं हमारे इस कंपोनेंट को, और यहाँ पे ये डीस्ट्रक्चर कर रहा है। अब मैं समझाता हूँ इस बात को आपको, ठीक है, मैं इसको समझाता हूँ आपको। अगर मैं ब्राउज़र में जाऊँ तो कह रहा है प्रॉप्स इज़ नॉट डिफाइंड। अच्छा, तो मैं यहाँ पे प्रॉप्स मेरे को हटाना पड़ेगा क्योंकि मैं डिस्ट्रक्चरिंग का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। सेव करूँगा, चलते हैं वापस से, सब काम कर रहा है। कंसोल में खोल दूंगा, यहाँ पे जावास्क्रिप्ट लिख के आपको दिखाऊंगा मैं, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, मैं लिख दूंगा कॉन्स्ट ओ बी जे नाम से मैं बनाता हूँ, और इसके अंदर क्या करते हैं यार, मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ रखते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे नेम में रख रहा हूँ, की वैल्यू पेयर्स नेम आ जाएगा Shubham, and then age, age आ जाएगी ट्वेंटी, ठीक है, न्यूमेरिक वैल्यू है, मैं डायरेक्टली पास कर सकता हूँ। ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है, हमारा ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है। अब मैं डिस्ट्रक्चरिंग जो कह रहा हूँ वहाँ पे, पहली पहली बात करते हैं हम प्रॉप्स डॉट लिख रहे थे, मतलब वहाँ से अगर ऑब्जेक्ट आ रहा है तो इसको एज अ प्रॉप समझ लो, जो ओ बी जे हमने बनाया। तो मैं कैसे उसको गेट कर रहा था, मैं यहाँ पे देखो, मैं इमेज और टाइटल कैसे गेट कर रहा था, मैं लिख रहा था प्रॉप्स डॉट। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ओ बी जे डॉट नेम करके, ऐसे मैं गेट कर रहा था अभी तक, ठीक है। मैं कहूँ ओ बी जे डॉट एज, तो ऐसे मैं गेट कर रहा था, उसको मैं फिर डॉम में शो कर रहा था। लेकिन यहाँ पे डिस्ट्रक्चरिंग करके ये कैसे हो रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। ये ऐसे हो रहा है जैसे आपने लिख दिया कॉन्स्ट, और यहाँ पे आपने सिंपली नेम नेम लिख दिया, सेम आपको नेम लिखना है, नेम और एज लिख दिया, इज इक्वल टू में आपने ऑब्जेक्ट सीधा दे दिया ओबीजे। तो यहाँ पे अगर अब मैं नेम लिखूँ, मेरे को डायरेक्टली रिटर्न कर रहा है, तो मेरे को डॉट वो लगाने की ज़रूरत नहीं कि ऑब्जेक्ट डॉट जो भी उसकी की है वो उसको देने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। इसको कहते हैं ऑब्जेक्ट डीस्ट्रक्चरिंग, ठीक है, इतना आप समझ गए। और यही चीज़ हम यहाँ पे कर रहे हैं, हम यहाँ पे डीस्ट्रक्चर कर रहे हैं उसको। और ये बात ध्यान रखना, जब आप ऑब्जेक्ट डीस्ट्रक्चर करोगे तो नाम आपको सेम रखना है जो कि आपकी की का नाम होगा। ऐसे नहीं कि आपने यहाँ पे अलग दे दिया, क्योंकि ये एरे नहीं है, है ना। <laughs> बेसिकली मैं कहना ये चाह रहा हूँ, नाम सेम रखना है आपको, ठीक है। ओके, तो ठीक है, ये आप समझ गए। और ये मेरे को आपको बताना था, बाकी कुछ रह तो नहीं गया। डिस्ट्रक्चरिंग की हमने बात कर ली, और किसी को अभी ये की उसमें प्रॉब्लम तो नहीं है ना जो हमने की पास की। देखो इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाता हूँ आपको। जैसे किसी के घर में बच्चे होते हैं तो उनको यूनिक नाम देते हैं ना, ताकि उनकी पहचान हो, अलग से आइडेंटिफाई कर पाए। अब आप सबको ऐसे थोड़ी बोलोगे बेटा, अब उनको क्या पता किसके बात कर रहे हैं, आपके चार बच्चे हैं तो आप बोलोगे बेटा तो चारों आ जाएंगे, जबकि आपको यूनिक आइडेंटिटी चाहिए, यूनिक आइडेंटिटी चाहिए उनके लिए, तो आप नाम लेकर पुकारोगे, ठीक है, कि श्याम इधर आ, राम इधर आ, जो भी नाम है, है ना। बेटा बोलोगे तो सारे आ जाएंगे, बोलोगे बेटा घर से भागो तो सारे एक साथ भाग जाएंगे, जबकि आपको एक को भगाना था, ठीक है। तो समझ गए आप। बाकी यही था यार, ये तीन चीज़, ये कुछ चीज़ें मैंने आपको बता दी, आई होप क्लियर हो गई होंगी। यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे कहा कि इसके अंदर हम जावास्क्रिप्ट वगैरह अपनी लिखेंगे, वो हम करने ही वाले हैं, ठीक है, ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये हम आगे करते ही रहेंगे, ठीक है।
और React-Developer-tools आप इंस्टॉल कर देना पक्का से। और अगली वीडियो से हम क्या करेंगे, हुक्स की शुरुआत करेंगे, स्टेट मैनेजमेंट वगैरह देखेंगे, हुक्स देखेंगे, यूज़ स्टेट वगैरह जो भी ठीक है इंपॉर्टेंट चीज़ें वो हम देखने वाले हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video guys.